इस सदन की सोभा बढ़ाने वाले सदन में जीवन तता लाने वाले और सदन के माध्धम से जन सेवा में रत ऐसे चार हमारे साथ ही उनका कारकाल पूर्णा होने के कारण नए कारे की और कदम रख रहे हैं स्रिमान गुलाम नभी आजाज जी स्रिमान समसेर सी जी मीर मुहमद भायाज जी नाजिर एहमद जी मैं आप चारों भानुभाव को इस सदन की सोभा बढ़ाने के लिए आपके अनुभाव का आपके ज्ञान का सदन को और देश को लाब देने के लिए और अपने खेत्र की समस्याओं का सवाधान के लिए आपने जो कुछ भी योगदान किया है उसके लिए मैं सबसे पहले तो आपका धन्यवाद करता हूँ मिर महमद जी और नजिर एहमद जी ये दोनों ऐसे साथी सदन में शायद उनके तरह बहुत कम लोगों का ध्यान गया होगा लेकिन कोई भी सत्र ऐसा नहीं होगा कि जिनके साथ मुझे मेरी चेंबर में बैठ करके अलग-अलग विश्यों पर सुनने का समझने का मोका न मिला इवन कश्मीर की भी बारी किया जब उनके साथ बैठता था कभी कभी तो परिवार के साथ भी आते थे इतने अलेक पहलू मेरे सामने रखते थे कि वो मेरे लिए बड़ा इनलाइटिंग रहता था तो मैं हमारे दोनों साथ्यों के जो मेरे साथ व्यक्तिके दुर्प से नाता रहा और जो जानकारिया मुझे वो मिलती थी उसके लिए उनका रदय से अभार भी व्यक्ते करता हूं और मुझे विस्वास है को उनका कमिट्मेंट और उनकी शमता ये दोनों देश के लिए और विशेश करके जम्मु कश्वीर के लिए काम आएगी देश की एकता देश के सुक्ष शांती वैफों को बढ़ाने में काम आएगे ज नाना थि समसेर सेंजी, अब तो याद भी ने रहा कितने सालों से ऱ। उनके साथ काम करता रहा हूं. कि मैं संगठन की दुनिया में का इंसान रहा इसी क्षेत्र में मैं काम करता था कई वर्षों तक जमुकुष्मिर में भी काम करने का मुखा मिला तो मेरे साथ ही कारकरता के रूप में कभी एक स्कूटर पर ट्रावल करने का मुखा मिलता था बहुत छूटी आयू में जो इमर्जेंसी में जेल में गए उसमें समसेर जी थे और इस सदन में समसेर जी जी की उपस्तिती 96 परसंट है यह अपने आप में याने जो दाईत्वे जनता ने उनको दिया उसको बिलकुल शत्र प्रतिशत निभाने का प्रयास मुझे विश्वास है कि जम्मु कश्मीर से रिटार होना वाले चारे आदरने सदस्यों के लिए उनके जीवन का यह कारकाल सबसे उत्तम कारकाल है क्योंकि इतिहास ने एक नई करवट बदली है और जिसके वो साक्षी बने हैं सही यात्री बने हैं कि यह उनके जीवन की महत बड़ी घंता है कि सिमान गुलाब नभी जी मुझे चिंता इस बात की है कि गुलाब नभी जी के बाद इस पत को जो समालेंगे उनको गुलाब नभी जी से मैच करने में बहुत दिकत पड़ेगी क्योंकि गुलाब नभी जी अपने दल की चिंता करते थे लेकिन देश की और सदन की भी उतनी ही चिंता करते हैं यह चोटी बात नहीं है जी बहुत बड़ी बात है कि वरना अपोजिशन के लीडर के रूप में अपना दबदबा प्यादा करना यह सब मोह किसी को भी हो सकता है लेकिन उन्होंने सदन से मैं शरत्पवार जी को भी इसी केटेगरी में रखता है वे सदन की और देश की चिंता को प्रायोरिटी देने वाले नेताओं में से रहे हैं गुलाब नभी जी ने बख्खुबी इस काम को निभाया है मुझे याद है इस कोरोना काल में मैं एक फ्लोर लीडर्स की मिटिंग कर रहा था तो उसी दिन गुलाब नभी जी का फोन आ रहा है तो थीक है आप करते हैं लेकिन आप एक काम कीजिए सभी पार्टी लीडर्स की मिटिंग जरू बुलाईए मुझे अच्छा लगा है कि उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ पार्टी अध्यक्षों के साथ बैठने का मुझे सुझाव दिया और मैंने उस मिटिंग को किया भी गुलाब नभी जीके सुझाव पर किया था और मुझे कहने में यानि इस प्रकार का संपर्ख और उसका मूल का रहा है कि उनको दोनों तरप का अनुभोग रहा है सत्ता दल का भी और विपक्ष का अ अठाуж साल कारकार कि अपने आप में पशच बड़ी पात होती हैं अए कि बहुत साल पहले की बात है खार दड़ें कि सरकार हुद कि मियाद ने रहा मैं यहाँ सदन में किसी काम सोँ आये था मैं तो दब राज्णीति में नहीं था मैं यह यह चलिवार्ब पॉलिटिक्स में नहीं था, मैं संगर्धन का काम करता था, तो मैं और गुलाब नभी जी ऐसे ही लॉबी में गप्पे मार रहे थे, अब जैसा पत्रकारों का स्वभाव रहता हैं, वराब नजन लगाएं बैठे थे, कि ये दोनों का बेल कैसे हो सकता है, हम हसी घुशे से ब करत काम आने वाला है, उन्हों का भाई देखिये, आप लोग हमको अख़वारों में या टीवी माध्यमों में या पब्लिक मिटिंग में लड़ते जगड के देखते हो, लेकिन सचमुझ में इस चत के नीचे हम जैसे एक परिवार का बाताउन कहीं नहीं होता है, इतनी हमा शाइद बहुत कम लोगों को पता होगा, और कभी उनके साथ बैठोगे, तो बताएंगे, हम सरकारी बंगलों में रहते हैं, तो बंगले की दिवारे, अपना सोफा सेट, उसी के आसपास हमारा दिमाग रहता है, लेकिन गुलाव नभी जी ने उस बंगले में जो बगीचा बनाया है, यानि एक प्रकार से कश्मीर की घाटी की याद दिला दे है, आईसा बगीचा बनाया है, और इसका उनको गर्व भी है, वो समय देते हैं, नहीं-नहीं चीजे जोडते हैं, और हर बार जब कमपटिशन होती है, तो उनका बगलों रवर्वल ने आता है, याने बिल्कुल मन से उन्होंने इसको समाला है, जब आप मुख्यमंत्री थें, मैं भी एक राज्य का मुख्यमंत्री के नाते काम करता था, हमारी बहुत घहरी निकड़ता रही है, उसका अर्टन में, शायद ही कोई ऐसी घटना निमिल सकती है, जबकि हम दोनों के बीच में एक बार गुजरात के यात्री, क्योंकि जमुकिश्मिर में जाने वाले टूरिस्ट में गुजरात बहुत बड़ा नंबर रहता है, और टरिस्टों ने पर हमला कर दिया, तरीब हाट लोग शायद मारे गए, सबसे पहले गुलाम नभी जी का मुझे फोन आया, और वो फोन, सिर्फ सुचना देने का नहीं था, उनके आशू रूप नहीं रहे थे, फोन पे, उस समय प्रणव मुखर जी साथ, डिफेंस मिनिस्टर के, मैंने उनको फोन किया, मैंने का साथ अगर, अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए, इंडेड़ बोडी को लाने के लिए, रात देर हो गई थी, अगर मुखर जी साथ ने खाए, अप चिंता मत कीजिए, मैं करता हूँ भी होसता है, नेकिन रात में फिर गुलाम नमी जी का फोन आया, वे एरपुट थे, बहुते हुआ पिर झारत के हुआ सबें झाह मिल जी जी का फोने के वे दुलाम नमी करता है, हुआ है शुरी उसरा को जरपोगने कि उन्हें मुझे फोन किया और जैसे अपने परिवार के सदस्य की चिंता करें वैसी चिंता कि पर सब्ता जीवन में आती रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना मेरे लिए बड़ा बाहुपल था कि दूसरे दिन सुबेब होना आया कि मोडीजे सब्लों पहुंच गई इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाम नभी जी को गटना और अनुरुप के आधार पर मैं आधर करता हूं। और मुझे पुरा विश्वास है कि उनकी सवम्यता नम्रता इस देश्ट लिए कुछ कर गुजरने कि उनकी कामना वो कभी उनको चेंड से बैटने ने देगे। और मुझे विश्वास है कि जो भी दाईत्म जहां भी वो सम्मालेंगे कि जुरूर वैल्यू एडिशन करेंगे, कॉंटिबिशन करेंगे और देश उनसे लभाविन्प्रित होगा, यह सबरा पौक्ता विश्वास है। मैं फिर एक बाद उनके सेवाओं के लिए आदरपुर्वक धन्यवात करता हूं और व्यक्तिक अद्रुप से भी मेरा उन्चे आग्रह रहेगा, कि मन से मत मानो कि अब आप इस सदन में नहीं हो। आप के लिए मेरे द्वार हमेशा खुले, इन चार मानिय सदसों के लिए खुले हैं, आपके विचार, आपके सुझाव, क्योंकि देश में सब बहुत जरूरी होता है, यह अनुभो बहुत काम आता है, मुझे मिलता रहेगा, यह पेच्छा मैं रखता ही रहूंगा, आपक आपके नरह कूए जिए